नमस्ते, Baba Vishuddhananda जी की Guru Parampara की ओर से मैं Aniruddha Mukherjee आप सभी को बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज एक छोटा सा चर्चा करेंगे महाशंख माला, इसको लेके। देखिए, महाशंख माला जो आप Baba Vishuddhananda जी भी इसको लेके जाप करते थे, दुर्गा Baba भी इसको लेके जाप करते थे। महाशंख माला है क्या? देखिए, कोई शूद्र चंडाल अगर उनका अप-, अपघात मृत्यु होता है अमावस्या के दिन, अमावस्या को रात को अगर अपघात होके किसी शूद्र व्यक्ति का मृत्यु होता है, फिर उनका खोपड़ी का जो हड्डी है उसको शोधन करके फिर उसको एक माला में उसको फिर बनाया जाता है। तो ये होता है महाशंख माला। तो महाशंख माला को लेके आ, आ, काफी चर्चा आप शायद Baba Vishuddhananda जी की किताब में भी पढ़े होंगे। दुर्गा Baba के बारे में एक छोटा सा चर्चा मैं करना चाहूंगा, जो Jethu ने, दुर्गा Baba का लड़का ने मुझे बताया था, मेरे गुरुजी ने मुझे बताया था कि Jethu एक बार किसी जगह पे वो लोग गए थे और Jethu भी साथ थे, दुर्गा Baba के साथ थे, और मोटर गाड़ी से वो लोग वहां से लौट रहे थे। तभी शाम हो रहा है और Jethu ने देखा कि दूर जंगल में एक लाइट सर्कल घूम रहा है। ठीक है, एक लाइट जो है झिकमिक झिकमिक कर रहा है, घूम रहा है, ऐसा कुछ हो रहा है। और वो मोटर गाड़ी भी जा रहा है और वो जो लाइट है दूर से वो लाइट भी फॉलो करते करते, वो गाड़ी को फॉलो करते करते वो भाग रहा है गाड़ी के साथ ही। तो Jethu ने वो देखा और दुर्गा Baba को पूछा कि बाबूजी क्या है, देखो दूर देखो, वो जंगल के पेड़ के पीछे एक लाइट चमचम चमचम कर रहा है, चमक रहा है, क्या है? दुर्गा Baba ने वो देखा, चुप हो गए, कुछ नहीं बोले, एकदम एकदम चुप हो गए। तो बस वो बर्धमान आश्रम में आए और दुर्गा Baba आश्रम में पहुंच के हाथ पा धो के पूरा जो अपने उनका जो पूजा का घर है वहां पे वो क्रिया में बैठ गए। और फिर घंटे भर क्रिया का काम खत्म करके दुर्गा Baba नीचे आए और Jethu के मन में वो बात था, Jethu ने वो चीज देखा। Jethu फिर से आए, बोला पिताजी आप बताएं कृपा करके क्या है, मैंने ऐसा देखा, क्या है वो, क्या था? आप, आप भी चुप हो गए, आप तो हंसी हंसी मुस्कुरा करते करते आ रहे थे मोटर गाड़ी में, और जब भी इस बात का मैंने आपसे जिक्र किया आप एकदम चुप कर गए, क्या है, क्या था वो? तो दुर्गा Baba का फिर क्रिया करके अच्छा वो मूड में थे, तो उन्होंने Jethu को बोला कि देखो वो जो था वो महाशंख का माला था, महाशंख का माला मैं रोज उसमें मैं जॉब करता हूँ और अभी शाम का वक्त भी उसको लेके मैं बैठता बैठता हूँ। तो अभी मैं गाड़ी से आ रहा था और शाम हो रहा था, तो मेरा जो क्रिया में बैठने का जो टाइम है वो डिले हो रहा था उसमें, तो इसलिए शंख का जो माला है वो मेरे पास खींच के आ गया और मेरे को वो अलर्ट करने के लिए, वो नोटिस देने के लिए कि अभी क्रिया का टाइम हो रहा है। और मेरा माला मेरे साथ ऐसे ही आ गया, तो तब थोड़ा सा जो मैटर था वो एक सीरियस हो गया था, इसीलिए तो वो घटना सुन के, वो बात सुन के Jethu तो आश्चर्यचकित हो गए कि कोई योगी, कोई साधक साधना करता है और जिसको लेके वो साध रहा है, एक करीब सा रिश्ता, जैसा आप लोग सोच पढ़े होंगे कि जो पंचमुंडी आसन होता है, नवमुंडी आसन है, जो जैसा जैसा साधक सिद्ध होता है वैसा वैसा आसन भी शुद्ध होता है, एक दूसरे का परिपूरक है। वैसे ही जो जिस माला में अगर आप जप करते हो तो जैसे जैसे आपका साधना का तीव्रता बढ़ता है वैसे वैसे वो माला भी जगता है और वो उसके साथ कनेक्ट हो जाता है। तो फिर महाशंख का माला का क्या हुआ? Jethu बताते थे, Jethu या भोमलदा मुझे कभी बताए होंगे, मुझे ठीक से याद नहीं है। दुर्गा Baba के बाद फिर वो जो महाशंख का माला है, गुई Baba अपने वो Baba Vishuddhananda जी जिस घर में रहते थे उसी घर में गुई Baba जाके क्रिया करते थे। तो गुई Baba उस घर में जाके वो महाशंख माला को लेके साधना कर रहे थे और तभी कोई एक मातृ मूर्ति भैरवी उनके सामने आए और गुई Baba को बोले कि गुईराम, तुम इस माला को लेके साधना करके का अभी तक तुम्हारा अधिकार नहीं हुआ है, तो तुम वो माला मुझे दे दो। तो गुईराम, गुई Baba जो थे उन्होंने वो माला वो भैरवी जी को हाथ में दे दिए और फिर वो जो भैरवी थे वो भी गायब, माला भी गायब। तो ये घटना मैं शायद सुना था Jethu से या भोमलदा से, ठीक से मुझे याद नहीं है। तो फिर वो महाशंख का माला जो Baba Vishuddhananda जी करते थे, उसके बाद दुर्गा Baba करते थे, लास्ट में उसका ऐसा उसका अपडेट है। तो यही बस आप लोगों को बताना था। इसके विषय में मैंने चर्चा किया दुर्गादास योगीराज Durgadas Paramhansadev कथा किताब में महाशंख का माला के बारे में मैं बताया। तो इसी संपर्क से ये वीडियो मैंने बनाया जिसमें आपको इस चीज का जो इम्पोर्टेंस है वो आपको समझ में आए। आप लोग सब अच्छे रहिए। नमस्ते।